So welcome, welcome, welcome my dear friends, my dear lovely brothers and sisters. कैसा है आप लोग? पढ़ाई करना बहुत मुश्किल है, लेकिन मुश्किल काम से ही सफलता मिलेगी। कड़वी चीज़ हमेशा सेहत के लिए अच्छी होती है, मीठी चीज़ें तो हमेशा डायबिटीज़ ही बढ़ाती हैं, कोलेस्ट्रॉल ही बढ़ाती हैं, लेजीनेस ही बढ़ाती हैं। इन्हीं सब ज्ञान की बातों के साथ Tutee Lad Shanu Kumar is trying to study and teach. So my dear friends, हम लोग आपको जैसे पता होगा, मुझे तो पता है, आप लोगों को भी पता करा दूं कि हम लोग क्लास नाइन्थ, क्लास नाइन्थ का मोशन चैप्टर पढ़ रहे थे। क्लास नाइन्थ का मोशन चैप्टर पढ़ रहे थे, जिसमें हमने एक दो टर्म जो पढ़ लिया था वो था distance, displacement, speed, velocity, uniform motion and non uniform motion. आज हम एक नया टर्म पढ़ने जाने वाले हैं जो है एक्सीलरेशन। क्या है my dear friends? Acceleration. आज हमारा टॉपिक है एक्सीलरेशन। तो देखिए एक्सीलरेशन का एक बात तो है कि डिफिनेशन वगैरह सब मैं आपको बता दूंगा, पहले फील लेते हैं, पहले इसके इनसाइट्स को समझते हैं। देखिए हमारे जो बाइक होता है, हमारे बाइक में आपको सबको पता है एक एक्सीलरेटर नाम का पार्ट्स होता है। क्या होता है? एक्सीलरेटर, जिसको हम झाड़ते हैं तो क्या होता है? स्पीड इंक्रीज होता है। एक्सीलरेटर हम जब लेते हैं, जब बाइक को एक्सीलरेट कराते हैं तो क्या आपको पता है कि बाइक की जो स्पीड होती है वो चेंज होती है। चेंज होती है मतलब कैसे चेंज होती है? तेज होती है। क्या होती है? तेज होती है। यानी लेट सपोज जो बाइक है उसका जो स्पीड था, उसका जो स्पीड था वो था मान लीजिए टू किलोमीटर पर आवर। क्या था? टू किलोमीटर पर आवर था। आपने उसको एक्सीलरेट कराया और उसका जो स्पीड है वो हो गया ten kilometre per hour, ten kilometre per hour. और ये पूरा जो हुआ वो जो टाइम लगा उसको होने में उसको let suppose let suppose suppose two hours लगे। लेट सपोज जब जब किलोमीटर पर आवर मिला है तो टाइम भी आवर में लूँगा तो टाइम टाइम हो गया two hour. Two kilometre per hour से स्पीड से चल रहा था, आपने उसको दो दो घंटे में एक्सीलरेट किया तो उसका स्पीड दस किलोमीटर पर घंटे हो गया। हालांकि मुझे इसे मीटर पर सेकेंड में लेना चाहिए था, फिर भी तो क्या हुआ, तो आप देख रहे हैं कि जो स्पीड है वो चेंज हो गया है और कितने देर में चेंज हुआ है, टू आवर में चेंज हुआ है। और देखिए एक पहला टर्म तो हम निकालते हैं कि per unit time, per unit time, unit मतलब एक, अब वो एक सेकेंड हो, एक मिनट हो, एक घंटे हो, उतने देर में कितना स्पीड चेंज हुआ, यानी स्पीड दो किलोमीटर से दस किलोमीटर हो गया है दस घंटे में, तो बताइए पर घंटे स्पीड कितना बढ़ा होगा, स्पीड पर घंटे कितना बढ़ा होगा। तो उसको निकालने के लिए हम निकालते हैं पर यूनिट टाइम, यानी मान लीजिए स्पीड में चेंज कितना हुआ, स्पीड में चेंज जो हुआ, स्पीड में चेंज जो हुआ, स्पीड में, स्पीड में चेंज जो हुआ वो हुआ ten minus two eight kilometre per hour का, एट किलोमीटर पर आवर का। और ये कितने देर में हुआ, इसमें जो टाइम लगा वो था टू आवर। तो हम जब ECCELERATION निकालते हैं, हम जब ECCELERATION निकालते हैं तो वो हम निकालते हैं change in speed, change in speed divided by time taken, divided by time taken, यानी स्पीड में जो चेंज हुआ है वो कितने देर में हुआ है, इसको हम किस चीज़ से निकालते हैं, ECCELERATION आता है इससे। तो स्पीड में चेंज हुआ हमारा एट किलोमीटर, टाइम लगा टू आवर, ये क्या है किलोमीटर पर आवर और ये है आवर, यानी ये आ गया four kilometre per hour, per hour per hour. यानी पहले क्या है फोर किलोमीटर पर आवर क्या बता रहा है, वो स्पीड बता रहा है जिससे per unit time speed change हुआ होगा, और आवर क्या बता रहा है कि यानी पर घंटे चेंज हुआ। यानी कहने का मतलब है कि ECCELERATION का फील ये है कि पर यूनिट टाइम में स्पीड में जो चेंज आता है उसी को हम ECCELERATION कहते हैं। एक और एग्जांपल से अगर छोटे से एग्जांपल ऐसा यूनिट में आपको बताऊं तो स्पीड है, आपको मान लीजिए जो स्पीड है वो, वो था ten metre per second, ten metre per second. एक व्यक्ति ने अपने बाइक को फाइव सेकेंड के लिए एक्सीलरेट किया, जो बहुत जो, जोरों से एक्सीलरेट किया, और जो स्पीड है वो हो गया fifty metre per second, fifty metre per second. तो पर यूनिट टाइम में, पर यूनिट टाइम में, पर यूनिट टाइम में जो वेलोसिटी का चेंज आता है, पर यूनिट टाइम में जो वेलोसिटी का चेंज आता है उसी को हम क्या कहते हैं, उसी को हम ECCELERATION कहते हैं, उसी को हम ECCELERATION कहते हैं। पर यूनिट टाइम में वेलोसिटी में जो चेंज आता है उसी को हम ECCELERATION कहते हैं। तो अगर हम इस एग्जाम्पल में देखें, अगर हम इस एग्जाम्पल में देखें तो जो स्पीड है उसमें चेंज कितना का आया, चेंज इन स्पीड कितना आया, change in, change in speed 50 minus 10 यानी कि 40 मीटर पर सेकेंड का, 40 मीटर पर सेकेंड का चेंज आया। टाइम कितना लगा, टाइम लगा 5 सेकेंड, टाइम लगा 5 सेकेंड। तो जो ECCELERATION होगा वो होगा 40 बाई 5 8, 40 बाई 5 कितना हो गया 8। और इसका यूनिट क्या होगा, ऊपर क्या है स्पीड, स्पीड क्या है मीटर पर सेकेंड और नीचे क्या है फिर पर सेकेंड, यानी पर सेकेंड जो स्पीड है वो 8 मीटर पर सेकेंड से बढ़ रहा है। यानी कि पहले सेकेंड में अगर 10 था तो वो 10 से अगले सेकेंड में 18 हो जाएगा, फिर 18 से 18 से 26 हो जाएगा, 26 से 34 हो जाएगा, 34 से 42 हो जाएगा और फिर 42 से 50 हो जाएगा। देखिए यानी पर सेकेंड जो चेंज होगा वो कितना होगा, 8 मीटर पर सेकेंड का होगा। इसी चीज़ को हम क्या कहते हैं, ECCELERATION कहते हैं। तो यही फील था ECCELERATION का कि पर सेकेंड, ऐसा यूनिट भी देखिएगा क्या है, 50 के अपने 8 मीटर पर सेकेंड पर सेकेंड, 8 मीटर पर सेकेंड पर सेकेंड, यानी प्रत्येक सेकेंड में 8 मीटर पर सेकेंड से स्पीड इंक्रीज हो रहा है। जो ये पहला 8 मीटर पर सेकेंड है, मीटर पर सेकेंड है, वो वेलोसिटी का यूनिट बता रहा है कि कितने वेलोसिटी से, और बाद का जो पर सेकेंड वो बता रहा है। इसको हम ये जो 8 मीटर पर सेकेंड पर सेकेंड है इसको हम 8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर भी लिख सकते हैं। कैसे, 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 ये देखिएगा कैसे, क्या है ये मीटर पर सेकेंड पर सेकेंड, इसको हम तोड़ते हैं तो मीटर पर सेकेंड इंटू 1 बाई सेकेंड हो जाता है, जो बन जाता है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो यही कोर कॉन्सेप्ट था किस चीज़ का, ECCELERATION का। अब हम ECCELERATION का जो हमारे पास बचा वो सिर्फ डिफिनेशन ही बच चुका है। तो मैं आपको डिफिनेशन अपने नोट्स के थ्रू, हमारे पास तो स्मार्ट क्या नहीं है, स्मार्ट वो नहीं है, स्मार्ट बोर्ड नहीं है कि हम आपको स्मार्ट बोर्ड से पढ़ा देंगे। तो देखिए क्या है, acceleration of a body is defined as the rate of change of its velocity with time. Time के साथ, टाइम के साथ पर यूनिट टाइम के साथ, यानी एक सेकेंड में वेलोसिटी में जो चेंज आता है उसी को हम क्या कहते हैं, ECCELERATION। तो acceleration of body is defined as the rate of change of its velocity with time. Time के साथ वेलोसिटी में जो चेंज होता है उसी को हम ECCELERATION कहते हैं। देखिए चेंज कैसे निकालते हैं? चेंज किसी भी चीज़ के डिफरेंस से कितना चेंज आया तो उसके फाइनल में से इनिशियल को घटा देते हैं। यानी अगर, अगर आपका वजन फाइव के जी था, आप टेन के जी के हो गए, तो आप में चेंज कितना आया? Ten minus five, five K G का। तो वैसे ही वेलोसिटी में जो चेंज लाते हैं वो फाइनल वेलोसिटी में से इनिशियल वेलोसिटी को इंक्रीज घटा देते हैं। यानी इतना वेलोसिटी था, इस वेलोसिटी से इतना वेलोसिटी हुआ, तो वेलोसिटी में कितना चेंज हुआ, तो फाइनल वेलोसिटी में से इनिशियल वेलोसिटी को सब्ट्रैक्ट कर देंगे। ठीक है, अब देखिए डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट को हम फाइनली एस से डिनोट करते हैं, टाइम को टी से डिनोट करते हैं। ठीक है, और जब स्पीड की बात आती है तो स्पीड में एक यू आ जाता है, एक भी आ जाता है। यू जो होता है वो इनिशियल वेलोसिटी हो जाता है, भी जो है वो फाइनल वेलोसिटी होता है। इनिशियल वेलोसिटी यानी शुरुआती में जो था और भी मतलब फाइनल जो बाद में हो गया। वहाँ से ECCELERATION जब ए निकालते हैं तो वो हो जाता है v minus U by T. ये क्या हो गया, सैम्पल में हो गया। एसआई यूनिट मैंने भी बता दिया आपको, चेंज इन वेलोसिटी की यूनिट हो जाती है मीटर पर सेकेंड, टाइम की हो जाता है पर सेकेंड। वहाँ से जो एसआई यूनिट है वो मीटर पर सेकेंड स्क्वायर आ जाता है। उसके बाद देखिए, उसके बाद देखिए ECCELERATION एक वेक्टर क्वांटिटी है, जिस डायरेक्शन में वेलोसिटी होता है उसी डायरेक्शन, उसी डायरेक्शन में ECCELERATION का भी डायरेक्शन होता है, ECCELERATION का भी डायरेक्शन। अब एक देखिए, एक कॉन्सेप्ट देखिए, एक कॉन्सेप्ट देखिए, अगर यूनिफॉर्म वेलोसिटी, ECCELERATION किस चीज़ से आता है, वेलोसिटी के चेंज से आता है। ECCELERATION किस चीज़ से आता है, वेलोसिटी के चेंज से आता है। लेकिन अगर वेलोसिटी यूनिफॉर्म हो जाए, अगर यूनिफॉर्म वेलोसिटी हो जाए तो वेलोसिटी में कोई चेंज आएगा? यूनिफॉर्म मतलब एक जैसा, और एक जैसा वेलोसिटी हो जाएगा तो वेलोसिटी में कोई चेंज ही नहीं आएगा, जिससे ECCELERATION जीरो हो जाएगा। क्या हो जाएगा? जिससे ECCELERATION जीरो हो जाएगा। लेकिन नॉन यूनिफॉर्म वेलोसिटी रहेगा, वेलोसिटी चेंज होगा, यानी इनिशियल और फाइनल वेलोसिटी सेम ही नहीं होगा। इनिशियल और फाइनल वेलोसिटी सेम रहे, यानी अगर कोई भी व्हीकल है वो टू किलोमीटर पर आवर के स्पीड से ही चले तो उसके वेलोसिटी में कोई चेंज ही नहीं आएगा, और वेलोसिटी में कोई चेंज ही नहीं आएगा तो v माइनस you zero हो जाएगा, तो अपना ECCELERATION भी जीरो हो जाएगा। लेकिन अगर उसके टू से फोर होगा, सिक्स होगा, एट होगा, तो उसके वेलोसिटी में कुछ चेंज आएगा तो उसका कुछ चेंज निकलेगा। यानी ECCELERATION के लिए नॉन यूनिफॉर्म वेलोसिटी होना मस्ट है। यूनिफॉर्म वेलोसिटी में जो ECCELERATION है वो जीरो हो सकता है। तो आज के लेक्चर में इतना ही रहने देते हैं। नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको यूनिफॉर्म और नॉन यूनिफॉर्म ECCELERATION बनाना हुआ, तब तक के लिए पढ़ाई करते रहिए। All the very best.